हेलो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम रोज मर्रा भरी जिन्दिकी में कई ऐसी हरकतें कर देते हैं जिसका सीधा असर हमारी जीवन पर पड़ता है यानि कि हमारे शरीर पर आमतोर पर हम इस बात पर गौर नहीं करते हैं मगर जब हमारे साथ कुछ बुरा हो जाता ह तब हमें समझाता है जी हां दोस्तों आज हम कुछ ऐसे ही मुद्दों पर बात करेंगे जिन पर गौर करना जरूरी है और अगर बात समझा जाए तो इन बातों को अपने जीवन में उतार लीजिएगा कि ऐसी गलती आप दुबारा नहीं करेंगे जी हां दोस्तों आपको बता दें कि आम घरों में दाल कुकर में बनाई जाती है मगर असलियत यह है कि कुकर में दाल पक्ती नहीं है बलकि गलती है इसी वज़े से अकसर लोगों को गैस और एसिडिटी जैसी दिकतों का सामना करना पड़ता है वहीं अगर आप तेज पंखे के नीचे या यूं कह पंदरा मिनिट में ठीक हो जाएगा कभी इंसान को खड़े खड़े पानी नहीं पीना चाहिए ऐसा करने से व्यक्ति को गुटने दर्द की समस्या का सामना करना पड़ सकता है जिसे कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं कर सकता हमीश्य कोशिश करें कि आप गर्म पानी का ही सेव करें क्योंकि ऐसा करने से शरीर का 70 प्रतिशत दर्द खत्म हो जाता है मानू की जैसे आपने कोई पेन किलर लिया हो अगर आप सुबह सुबह शर्बत या नारेल पानी पीते हैं तो कोशिश करें कि सुबह 11 बजे से पहले ही पी ले क्योंकि इस समय पिया हुआ शर्बत और नारेल पानी अमरत की समान माना जाता है वहीं अगर आप ब्लड प्रेशर जैसी समस्या से गुजर रहे हैं तो आप रोजाना देसी गाय के शरीर पर हाथ फेले ऐसा दस दिनों तक करने से आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा तो दोस्तों आपको हमारी एक जानक झाल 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 झाल झाल